इंडियाज जब भी कुसी फॉरिंड कंट्री में आते हैं तो उनका सबसे पहले मन होता है कि जाके यहां के इंडियन एरिया को एक्स्क्रोड करें तो हम भी आज वही करने आए हैं हम लोग आए हैं सिंगपुर के लिटल इंडिया को एक्स्ट्लोर करने हैं प्रूट्स प्रूट्स जो हमारे इंडिया में मिलते हैं हमको बिल्कुल बैसी ही यहां भी दिखे लेकिन उसके जादा फ्रेश दिखे प्रूट्स की जी मैं आपको रेट बता देती हूं पांच पीस अगर आप अपल का लेंगे तो दो सिंगापुरियन डॉलर मतला सौ रूपय के आपको पांच पीस इसके मिलेंगे और चार पीस किनों के दो डॉलर सौ रूपय में और यह मैंगो है जो की बड़े अच्छी अच्छी फ्रेश मैंगो हैं लिटल इंडिया में जो सेरिंगों रोड है यहां की में रोड है दोनों तरफ आपको बहुत सारी शॉप्स रेस्टरॉं दिखेंगे और हम लोगों को पैसे विड्रॉव करने से मनी विड्रॉव करनी थी इसले हम लोग यहां पर लिटल इंडिया आर्केट में चाहिए यहां पर आपको कई बैंक्स केट्रे मिल जाएंगे अब हम यहां से पैसे विड्रॉव करेंगे तो अगर आप इस एरिया में आए है तो लिटल इंडिया आर्केट में आके आप पैसे विड्रॉव कर सकते हैं आप लोग जब ही विडेश में कहीं ट्रावल कर रहे हों तो बहुत जादा कैश ले जाने की ज़रत नहीं है थोड़ा बहुत ले जाए इंडिया का जो आपका एटेम कार्ड होता है उससे आप कहीं से भी अपना कैश निकाल सकते हैं थोड़ा सा जो एक बार पर ट्रांजेक्शन उनके चार्जिज लगते हैं तो यहां पर आके आप निकाल लीजिए पैसा कहीं भी जाए वर्ल्ड में थोड़ा बहुत लेकर आईए बाकी सब यहां से यहीं की करणस ही निकल जाएगी सिंगापूर के पब्लिक ट्रांसपोर में जो बस है उसके मुझे बड़ी खासियत यह लगी कि यहां पर जादा तर बसे डबल डेकर हैं यहां नाइंटी नाइन परसें बसें मैंने डबल डेकर लिखी हैं और डबल डेकर बसें का यह फायदा है कि पल्यूशन कम होता है ए लेकिन पूरे इंडिया में ही इस तरी की बसे जोनी चाहिए तो पल्यूशन भी कम होता है एक ही बार में आप बवा सारे पैसेंजर्स को ले जा सकते हो तो अभी हम लिटिल इंडिया एरिया में और यहां पर डबल डेकर बस देखमें हम देखिए शली मैं सुचा मैं आपक अब हमें सिंगापुर के लिटल इंडिया में कोमल विरास रेस्टरा जो हमान खाना काया है और जो मेरे पीछे से आप देख रहे है इन्होंने 1947 में ये रेस्टरा शुरू किया है सिंगापुर में पानी करें कि आपको जरुरू होते हैं क्योंकि यहां पानी बहुत अच्छा है गोर्मेंट अड़ी च्रीट कर देती है तो बस टैप होगे और पानी लेगी चीए इस रेस्टराओं की खास बात यह है कि जब इन्जिया से यहां सिंगापूर आए तो सिंगापूर के साथ उन्होंने उसी चेर पर बैठके खाना था हुआ है तो घूम्टे घूम्टे हम यहां के जो एक सब्सीम और वेजिटेबल यहां पर यहां पर यहां पर काफी शॉप्स है जो वेजिए कपनों का भाज़ार भी है पांच-बाच डालर में यह टी-शर्ट नहीं है तो जैसे ही आप लिट्ल इंडिया एमार्ट स्टेशन ते उतर कर आएंगे, तो सबसे पहले आपको यही मार्केट मिलेगा, उसके बाद आप में सेरिंगॉन रोड पे जाएंगे, जहां सारे रेस्टॉर्स हैं सिंगापूर के लिजल इंडिया में जो सबसे जादा आपको लोग दिखेंगे, वो दिखेंगे तमिलियंस, क्यूंकि सिंगापूर में शुरू से ही लगबग 50-60 साल से और उससे पहले से तमिलियंस यहां बिजनस करने आते थे, तो तमिलियंस की जो कम्यूनिटी है वो बहुत तमिलियंस रहते हैं, इसलिए साओ इंडिन रेस्टरांस भी बहुत हैं और तो यहां पर आके आपको लगेगा लेकिन एक और बात ऐसा नहीं कि जो भी तमिलियंस यहां है वो इंडिया, इंडियन की है क्यूंकि हम लोग तमिलियंस से मिले थे, वो कहते थे कि I am Singaporean, वो मैं यहीं पैदा हुआ हूँ, मैं इंडिया सिफ एक बार गया हूँ, तो यहां पर चो तमिलियंस कम्यूटी है, वो थोड़ से स्टॉम है। Little India की एक और खास बात है, यहां पर जगा जगा आपको बहुत सारी इंडियन बैंक्स दिखेंगी, उसका भी एक रीजन है, क्योंकि यहां पर जो इंडियों काम करते हैं, वो अपने घर पर अपने फामिलीज को पैसा भेशते हैं, रिमिटन सर्विसेज के द्वारा, तो यह इंडियन बैंक है, SBI, बहुत सारी बैंक्स का यहां पर ब्रांचिस हैं। सिंगापूर के लिटल इंडिया में जो सबसे हसल बसल वाला एरिया जो है, यह मुस्तफा सेंटर के आसपास का, यहां पर बहुत रेस्टरॉंस हैं, मुस्तफा सेंटर सईद अलवी रोड पर है, और यह लाइन से यहां पर आपको रेस्टरॉंस मिलेंगे, यहां आके और अज संडे का दिन है, तो मुझे लग रहा है कि हहां पर सब लोग भी बाहर है और मुझे पुलिस की गाड़ियां बहुत भूसा आरहे हैं, हर एक मोड पर तीन तीन चार्जर पुलिस वाले भी खड़े हैं, वहता सेफटी, और तो अबर वीकेंड पर यहां है आप तो वीकेंड का माहल देखने में अलग ही मज़ा आएगा जो यह मुस्तफवा सेंटर है यह एक बहुत बड़ा सूपर मार्केट है और यह 24 आज खुला रहता है आपको किसी पी चीज की ज़रुरत हो, यहां आजाएए, यहां आपको बहुत सारी चीजे मेलेंगी एक रोड के इस साइड है, एक रोड के उस साइड है, यह पूरा मुस्तफवा सेंटर है और यह इस सेरी में बहुत ही पॉपुलर है सिंगापूर में जो बच्चों का प्ले एरिया होता है, वहां पे हमने एक और चीज नोटिस करी है यहां पर जो यह स्विंग्स के यहां पर जो फ्लोर है वह बहुत स्पंजी है यह हमने इटली में भी देखा था यॉरप में भी ऐसा होता है यह इसलिए होता है तक अगर बच्चा खेलता खेलता गिर जाए तो उसको जादा चोटना लगे अगर हम लोग पत्थर वाला फ्लोर बनाएंगे या मिठी में उसको बहुत लग सकती है तो यहां में बहुत स्पंजी है आप गिर भी जाओ उपेश तब भी आपको चोटने लगेगी तो यह एक चीज बहुत अच्छी है सिंगापूर के लिजल इंजा के सरवाना भावन ने हमें लंच कर लिया है खाना बहुत ही टेस्थी था बटर मिल्क हमने बहुत दिनों बाद ट्राइ किया बहुत अथेंटिक बचर मिल्क था और हम लोगों ने एक पूरी सब सेट मंगाया था एक छोला बटूरा मंगाया था और इन सब कच्छोमा टोचल बिल आया है बचर मिल्क वगरा मिला के वो आया है तो कासी सारे लोग थे और कर्नाइटिक म्यूजिक भी बचरा था तो बहुत अच्छा माहौल था यह जो टेंपल है लिटिल इंडिया के बिल्कुल पीछ में है मतलब इसके राइट और लेफ्ट और आगे तीछे वही पुरा लेजल इंडिया उस एरिया में पहला हुआ है तो जब आप यहां आए तो यहां पे ज़रूर आईए इस मंदिन में अच्छा लगेगा और एक और बात अगर आप थोड़े से लाइक उसमें कि आपको नीज के ऊपर तक स्कुर्ट है या बेर शोल्डर्स है अगर आप तो वहां पर लोग देते हैं स्कुर्ट दी थी मुझे पहनने के लिए और जिनके बेर शोल्डर्स थे उनको ऐसे राप करने को दिया था स्कुर्ण करसी कि अगय driver स्कुर्ण जसमेंस्ट करने нос स्कुर्ण कर दो कर दो यह है लिजु जबादे हैं अन्दर मतारानी की आर्टी हो रही है तो हमें आवास आई था हमें रुग रहे हैं मतारानी के आर्टी हो रही है इस मंदिर की जो शुरुवात है वो 20 विश रादी के शुरू में हुई थी जब उत्रपदेश और बिहार से कुछ चरवाही यहां आकर रॉशर रिवर की किनारे बसे थे क्योंकि यहां पर कैटल ट्रेड बहुत जादा था उस टाइम इस लिए तो वो टैंपल के शुरुवात उन लोगों ने करी जुछ पर उन्होंने कृष्णा का पूजिन स्टार्ट किया था और धीरे धीरे यहां पर फिर यह इतना बड़ा टैंपल बना दिया गया है पाप हरो देवा त्रमिका अग्निकाओ पाप हरो देवा त्रमिकाच्ट हरो देवा शरता भाक्ति बढाओ शरता प्रेम बढाओ यहां पर देवा जन्दने की सेवा ओ टैर कर दिश्या रहे हम रोग लिट्ल इंडिया में एंटर होए है और एंटर होते हमें बहुत इंटरेस्टिंग चीज दिखी है यह बोड इस बोड पे यह लिखा है कि यहां पर मंदे टू फ्राइड वीकेंड पर नहीं मंदे टू फ्राइड दिन में बारा बज़े से दो बज़े तक फ्री लंच मिलता है यह कम्यूटी सर्विस जो होती है असोसेशिशन जोता है बो लोग यहां पर फ्री लंच देते हैं फॉम तूल पीम तू पीम मेरे बेर से आमें फोन भी कर पर रही हूं वह वेरी नाइस कम से यह कुछ नहीं होगा तो यह ब्रीव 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 इंडिया में जैसी पारबर की शॉप होती है वही उस तरह और डाड़ी काटने वाली वैसी शॉप यहां भी है यह देखिए अंदर काम चल रहा है है इस रोड़ का नाम है वीरासामी रोड है कि एवरी मैं स्टोर नाम है स्टोर का यह इंटरनेट कैफे है यहां पर बिल्कुल इंडिया जैसे ही लुक है आपको दिख रहा होगा और यह देखिए इस रेस्ट्राउन का नाम है बाहु बली रेस्ट्राउन सही का रायने बाहु बली की मूवी भी जी तो आपको सिंगापुर में आपको आकर जैसे कि मैंने बताया कि बिल्कुल भी आप इंडियन कम्यूनिटी को मिस नहीं करेंगे और दक्षिन भारती जो मित्र हैं हमारे अगर वो यह देख रहे होंगे तो पढ़ सकेंगे शांतीज करी रेस्ट्रों नाम है इस रेस्ट्रों का और यहां पर भीड भी काफी लग रही है तो अभी तुछ से प्लड़ाइब हुआ नहीं है तिस तरफ साउथ इंडियन काफ इस रेस्ट्रों है और जो शौकीन है साउथ इंडियन खाने के और सिंगापूर आए है तो उनको तो एक बार लिटल इंडिया आही जाना चाहिए तो आपका जितना खाना है आप खाओ आपका जितना खाना है आप खाओ आपका जितना आप खाओ I think we should ask him let's go inside we just passing by so we thought we will just have a look यह देगे यहाँ पर प्राइस के एगड़ी पर पीजसी सेंट है दूसा ही डेड़ है फाउंड है आपकी जेगे डेड़ डॉलर है सिंगर पुटिन डॉलर है जो की पचाहाँ सुपे के करीब को होता है यह वेज मील्स है और यह फाउंड में अनलिमिटेड है और इसमें चिकन मील्स है 7 डॉल हो आपके पास ही लाग है रख देंगे बहापर और आपको जितना काना है मिठाई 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 लड्डू है इमर्थी है बर्फी है गुलाब चामून है सब है और यहां पे लिखा है कि एक डॉलर लिखा है स्वीट मतलब एक पी से एक डॉलर का होगा क्योंकि वही लिख रगा है यहां पर इक डॉलर बागी यहां पर भी देट है आजसरे वहां उस वाले शांति रेस्टों में पांच के थे यहां पर शेके है tea coffee मां एक किठे एक दीज़ी है और ये नमकीन मंकीनी रखी दिये है आपे सारी जो बिसिक्ली ये वाई नमकीन मुझे मा पसंद है ये केरिला की नमकीन आपर उसे कहते दे ये वाई नमकीन इसका इसकी देट इसकी रेट ने लिखी विया नहीं लिख्री है, देड़, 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 देड़ डॉलर का स्नाक, में 75 उपीस का यह यहां का मशूर साउथ इंगिन टेंपल है, श्री वीरामा का लिंगूर टेंपल यहां पर अभी क्योंकि शाम के टाइम है, तो सब बहुत लोग आ रहे हैं तापी भीड है, जूल्री शॉप्स भी है, अधर जोया कुछ, जोया लुकष, वह जूल्री शॉप है इधर यह जूल्री जूल्री बहुत बड़ी शॉप है यहां पर यहां पर रेजिदेंशल जो एर्या है, वहां भी जातर सब लोग इंडियन्स ही हैं तो यहां पर जब हम आए हैं, तो ऐसा लग रहा है कि हम लोग किसी विदेश में नहीं हैं क्योंकि यहां पर इतने सारी लोग इंडियन्स हैं, उसमें एक या दो कोई दूसरे मूल के लोग हमें दिख रहे हैं तो अच्छा लग रहा है यहां आकर, इंडियन इंडियन वाली फीलिंग हो रही है तो मजा आ रहा है और रात को तो स्पेशली यह जो हरिटेश वाला एरिया है यह लिट अपो के और वी सुन्दर लग रहा है अब हम थोड़ा और आगे वाली स्टीट पे चलता है उगर वहां एक और चीज है वहां पे कुछ एंग्लिश में भी लिखा है और में भी लिखा है यह वहां पे टेमपल है सही बाए इस दुकान के आगे-आगे लग रहा है मैं इंडिया भी इसी दुकान से पास हो रही हूँ वहां भी ऐसे ही होता है बाहर मैंनको उसको प्ढ़े पेना कर रखते हैं सारी, सूर यह बिसिकल इंजन वेर की शॉप है यह अगे अग्ना बात रख लेगे इसका यहां पे लेख लेखने का विछ ड़ाइट बाहर इसका रखने बाहर था बाहर मैंनको इसको कपडे पर रखते हैं यहांचे इअ एक वडिए इंजिन पालर है आहांपर रूमा, ब्यूटी, सलोन, आद फैशन तो अगर आप लोगों को यहाँ पर आके यहाँ पर लीजे को कुछ अपना इंडियन थाइप का बीची पादर वाला काम करवाना है तो लिटल लेंजिया रोड पर पर रूमा पर पर आप सुपनें Thank you माना माल ओर टामन जी तो इंडिया में भी है यहाँ भी है अभी मुझे लोगी है, दोरों साही पे, लेकिन फेर पी मैं चल पारी हूँ, ये इच्छी बाखने है वहाँ पर जूरी शाप्स बहुत है ये को छोड़े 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 ये ये पेज होता है, ये रिकाव तो में ये इक समारी हूँ, पर जोड़े जेर छावाँ, जोड़े लिए मुझे हाँ, जोड़े लागांने तो इन से लगालो हूँ यह जो रेस्ट्रो है, it was established in 1947 जब सिंग हमारा देश आजाद होगे था, लेकिन सिंगापुर आजाद नहीं हो था यह एक हुआ फेमस है, यह पे एक भी सीट खाली नहीं है यह पी टेबल खाली नहीं है, इसा फूल है फूल, कॉमल, कॉमल विलाज क्या हुआ यहां का लिटल इंडिया खाने के मामले में अकॉर्डिंग दॉलर इस इंक्रिडिवी जीड हम लग यहां आए है और यह मसाला तुसा हमें और किया थीन डॉलर का, मतनब तेर्सो रुपे का, तो सिंगापूर में तीन डॉलर में खाना भी मिलता है, और अच्छा कासा खाना है, और यह अरायना का जो बड़ा ही एक डॉलर का है, मतनब चार सुरुपे का, इस अमेजिंग, यहां पर आए हम लुग दॉलिया दिखा सकता है, दो चापती है, दो सब्सटी रुटे, जो खाना है, तीन डॉलर रुपे में, और पराथा है, अलु और दो पूडिया मिल रही है, बड़ी बड़ी, तीन डॉलर के अगे रुपे की, तो खाने के मामले में अगर आप Singapore आएंगे ना तो आपको कभी भी कुछ निकत महसूस नहीं होगी इन लिटल इंडिया आपको लिटल इंडिया के आसपा से रुखेगा ताकि बरेंस चुनर साथ आपकर आराम से होजाए और बहुत अच्छा है यहां पर खाने के वाद यह एक शॉप है जहां पर इंडियन मुवी के ओरिजिनल DVDs मिलती है और बेक्राउंड में आपको गाना सुन रहे होंगे मैं शायर तो नहीं वह भी यहां पर चल रहा है बुरा आचासा आप अजिए कि अन्नीम्सी अजा महोवय है याम okay for what? for YouTube channel. we make videos for how long have you been living here? no I don't know I bought in Singapore aaa ok but my relative colors are in all ndia I'm from... southern... southern India so do you like Singapore? yes. I bought Singapore. I like my country very much. why when I say I don't like Singapore? Because it's my bond place. do you ever go to India? no, I don't go. never? you have never been to India? I've been to India for the year of 2001 okay by 2004 पूर दो जब आप सिंगापूर आएंगे तो लिटल इंडिया केक MRT station भी है तो आपको लिटल इंडिया एरिया लोकेट करने में एजी रहेगा आप मेट्रो लाइन महां चले जाये देख लीजिए लिटल इंडिया कौन सा है और यहां जरूर आईएगा आपको मजा आएगा और यह वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए थांक्यू और मेरे पीछे जो आप देख रहे हैं वो है मरीना बेसांस होटेल जो कि यहां की एक आइक आइक बिल्डिंग है मेरे पीशें मर लियों है यह यहां का ओफिशल मैसकट है एक जलक में पूरा सिंगापूर दिख जाएगा और अगें विहंगम द्रिश्य है इसके सारे बिल्डिकी फ्लावर्स मेरे कमें नहीं देखे हैं